बैन किया गया। उसके बाद में एक और यहाँ पर अपडेट आता है 26 अगस्त और बोलते हैं कि सर FSSAI को यहाँ पर एक तरीके से बोलिए कि इसको लेकर के डायरेक्ट ऑफ फिशरीज यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है, एनिमल हस्बेंड्री यहाँ पर होना चाहिए, यानी कि डेयरिंग यहाँ पर होना चाहिए, and health and family welfare as well as ICAR and other expert of the A one and A two proteins यहाँ पर हो सके। तो क्या बात आप समझे कि क्रॉस ब्रेड है and only 22 belong to the register indigenous, यानी कि जो मिल्क प्रोडक्शन है estimated have the increase by 4.2%, ये इंक्रीज हुआ है, ये हमारा लेटेस्ट रिकॉर्ड है। Order removal of the A one and A two claims from milk product, कि जो A2 milk है वो कहीं ना कहीं हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है, बट जो A1 milk है ने बोला FSSAI regulation do not officially recognise this distinction, और उसमें निकल। Hello everyone, welcome to Swa Education. आज के इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में हम बात करने वाले हैं, जो कि है मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स को लेकर के। आपको याद होगा कि FSSAI ने रिसेंटली 21 अगस्त को एक यहाँ पर ऑर्डर इशू किया था। FSSAI ने बोला कि जो A1 और A2 जैसे क्लेम्स किए जा रहे हैं स्पेशली फूड बिजनेस ऑपरेटर के द्वारा, जो कि मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स का बिजनेस करते हैं, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे article of food specially milk and milk products पे आपको यहाँ पर A1 और A2 जैसे क्लेम्स देखने को मिलेंगे। FSSAI ने क्या किया, इसको लेकर के यहाँ पर एक ऑर्डर इशू किया कि बोला अभी इसको यहाँ पर रिमूव करना होगा और आप फ्यूचर में ऐसे क्लेम्स नहीं कर पाओगे, यानी कि इसको यहाँ पर बैन किया गया। उसके बाद में एक और यहाँ पर अपडेट आता है 26 अगस्त को FSSAI क्या बोलता है, एक क्लैरिफिकेशन इशू करता है और FSSAI बोलता है कि A1 और A2 जैसे क्लेम्स को लेकर के जो यहाँ पर एक ऑर्डर इशू किया गया था उसको अभी यहाँ पर हम विड्रॉ कर रहे हैं। यानी कि FSSAI बोलता है कि अब आगे अब नहीं होगा A1 और A2 दूध पर किसी भी तरीके का प्रतिबंध। तो यहाँ पर क्या सारी बातें हैं इसको हम डिटेल्ड इंफॉर्मेशन में समझेंगे कि यानी कि FSSAI पहले तो इस ऑर्डर को इशू करता है, A1 और A2 जैसे क्लेम्स को बैन करता है, देन कुछ टाइम के बाद में FSSAI अपने ही ऑर्डर को विड्रॉ करता है। इन सारी बातों को डिटेल में आज हम समझने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह समझो कि FSSAI जो है अभी रिसेंट में जो ऑर्डर इशू करता है 26 अगस्त को, उसमें क्या लिखा होता है। तो 26 अगस्त को FSSAI जो रिसेंट में एक ऑर्डर इशू करता है, एक क्लैरिफिकेशन देता है, जनरली ऑर्डर नहीं, हम इसको एक क्लैरिफिकेशन बोलेंगे। यहाँ पर FSSAI बोलता है कि जो सेलिंग एंड मार्केटिंग ऑफ जो मिल्क प्रोडक्ट्स हो रहा है स्पेशली A1 and A2 को लेकर के, यहाँ पर FSSAI इसको बोलता है इसको हम विड्रॉ कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये ऑर्डर इशू कब हुआ था? ऑर्डर इशू होता है 21 अगस्त 2024 को, और उसके बाद में फर्दर आगे चीजें जाती हैं, फिर FSSAI बोलता है इसको हम यहाँ पर विड्रॉ कर रहे हैं। अब ये क्यों कर रहे हैं, क्या रीजन रहा, इन सारी बातों को थोड़ा सा हम डिटेल में और समझते हैं। सबसे पहले एक इक्कीस, 21 अगस्त का एक ऑर्डर हमें देखने को मिलता है जिसको लेकर के FSSAI ने क्या बोला था, थोड़ा सा हम इसको समझ लेते हैं। तो ये जो आपके सामने है ये एक्चुअल में वो ऑर्डर है जो FSSAI इशू करता है, किसको लेकर के, A1 and A2, A1 and A2। अभी इसको हम थोड़ा सा समझेंगे डिटेल में कि A1 and A2 ये क्या कैसे क्लेम्स हैं जो यहाँ पर फूड बिजनेस ऑपरेटर के द्वारा किए जा रहे थे। अब यहाँ पर ऑल ई कॉमर्स यानी कि यहाँ पर इंक्लूडिंग जो ऑनलाइन बिजनेसेस हैं, स्पेशली अगर हम नाम लें कंट्री डिलाइट्स वगैरह, और इसके अलावा जो अदर फूड बिजनेस ऑपरेटर्स हैं उनको भी यहाँ पर इंक्लूड किया गया। FSSAI ने यहाँ पर बोला कि जो A1 and A2 जैसे जो क्लेम्स किए जा रहे हैं specially milk and milk products पे, जैसे घी हो गया, बटर हो गया, और ठीक है, इसके अलावा कर्ड हो गया, तो इस पे ज़्यादातर ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो FSSAI बोलता है कि ऐसा किसी भी तरीके का एक तरीके से कैटेगराइजेशन हमने तो किया नहीं है जो आप A1 और A2 जैसे क्लेम कर रहे हो, और इसको लेकर के FSSAI बोलता है कि अभी हम यहाँ पर इसको बैन कर रहे हैं, आपको सिक्स मंथ का टाइम दिया जाएगा, उसके बाद में डेट को एक्सटेंड नहीं किया जाएगा, तब तक आपको अपनी जो भी पैकेज मटेरियल है, प्रिंटेड मटेरियल है, वो सारी चीज़ों को आपको खत्म कर देना है, फ्यूचर में आपको दोबारा से नहीं करना है इसको, ठीक है। तो यहाँ पर होता क्या है कि बहुत सारी चीज़ें आप देखोगे कि लो A1 and A2 को लेकर के अभी हम और डिटेल में समझेंगे कि एक्चुअल में डिफरेंसेस क्या है, लेकिन रिसेंटली अभी न्यूज़ आती है कि यहाँ पर 26 को ये इशू इतना आगे बढ़ जाता है, मतलब ये चीज़ आगे बढ़ जाती है इतना कि यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर तक इन्वॉल्व हो जाते हैं। अब प्राइम मिनिस्टर अगर इन्वॉल्व होते हैं तो यहाँ पर कहने का मतलब है कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं थी, क्योंकि इसका इम्पैक्ट बहुत बड़े लेवल पे पड़ रहा था। अब FSSAI के सामने जब चीज़ें जाती हैं तो FSSAI ने जैसे कि A1 और A2 को लेकर के देखा कि फूड बिजनेस ऑपरेटर्स जो हैं एक तरीके से मिसलीड कर रहे हैं। यहाँ पर FSSAI यही बोलता है कि ये आप जो कर रहे हो एक तरीके से ये मिसलीड कर रहे हो, क्योंकि as per food safety and standard act 2006 and food safety and standard regulation 2011 हमने कहीं पर भी A1 और A2 जैसे मिल्क कैटेगरी को मेंशन नहीं किया है। यानी कि ये जो आप कर रहे हो A1 and A2, आप बोल रहे हो कि ये हमारा मिल्क जो है ये A2 है या फिर A1 है, तो इस तरीके से के जो आप क्लेम कर रहे हो ये आप अपनी तरफ से कर रहे हो और FSSAI ने ऐसा कुछ भी नहीं बनाया। तो FSSAI इंडिया में एक एपेक्स बॉडी है, हम ये कह सकते हैं कि फूड्स की सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स को लेकर के काम करते हैं, तो FSSAI ही इन सारी चीज़ों को लेकर के रेगुलेशन बनाता है। बट FSSAI बोलता है कि हमारे किसी भी रेगुलेशन में ये कहीं पर भी मेंशन नहीं है, specially food product standard and food additive वाला जो रेगुलेशन है वहां पर अगर हम देखते हैं तो मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स के बारे में मेंशन तो है, बट कहीं पर भी A2 and A1 को लेकर के कुछ भी मेंशन नहीं किया गया। तो FSSAI यही बोलता है कि अभी आपको क्या करना होगा, इन सारी चीज़ों को करना होगा, यहाँ पर एक तरीके से रिमूव करना होगा, ठीक है, ऐसे क्लेम्स को रिमूव करना होगा, फ्यूचर में आप नहीं कर पाओगे। बट अब ऐसा क्या हो जाता है कि जो FSSAI दोबारा से एक एडवाइजरी इशू करता है, एक क्लैरिफिकेशन देता है कि अभी जो A1 and A2 को लेकर के जो क्लेम्स थे जिसको हम बैन कर रहे थे, अब उसको बैन नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर देखो होता क्या है, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उनके साथ में एक कन्वर्सेशन होता है। किसका कन्वर्सेशन होता है यहाँ पर? वेणुगोपाल बदरवद, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक तरीके से क्या है, आप देखोगे कि हमारे इंडिया में जो भी एग्रीकल्चर से जो भी रिलेटेड चीजें होती हैं उनको कौन देखता है, Indian Council of Agriculture Research, ठीक है। तो एक तरीके से जो मिल्क है या फिर जो कैटल्स वगैरह है वो भी किस में आएगा, काउ वगैरह, वो सारा डेटा icar के पास में अवेलेबल होता है। तो यहाँ पर इनका वेणुगोपाल का एक ये लेटर लिखते हैं किसको, हमारे प्राइम मिनिस्टर को, नरेंद्र मोदी जी को, और वहाँ पर एक तरीके से रिक्वेस्ट करते हैं कि सर आप इस इशू पे थोड़ा सा देखिए, समझिए, और एक यहाँ पर आप एक कमेटी बनाइए जिसमें हाई लेवल के लोग होंगे जो अपने सजेशंस देंगे और उसके बाद में आप इस पे कुछ एक्शन लीजिए। तो यहाँ पर होता क्या है, जो icar यानी कि Indian Council of Agriculture Research के एक तरीके से गवर्निंग बॉडी के जो एक तरीके से मेंबर होते हैं और लाइव स्टॉक एक्सपर्ट हैं कौन, वेणुगोपाल। तो वेणुगोपाल यहाँ पर एक तरीके से एक निवेदन करते हैं, urge him to the request FSSAI, और बोलते हैं कि सर FSSAI को यहाँ पर एक तरीके से बोलिए कि इसको लेकर के directive and form a high level committee of expert to review the issue. तो यहाँ पर ये वेणुगोपाल बोलते हैं प्राइम मिनिस्टर से कि आप FSSAI से बोलिए कि यहाँ पर इस इशू पे थोड़ा सा नजर डाली जाए और इस इशू को ध्यान में रखते हुए एक हाई लेवल कमेटी बनाई जाए एक्सपर्ट की, और उसके बाद में इस पे डिस्कशन किया जाए। उसके बाद में ये बोलते हैं कि जो कमेटी आप सर बोल रहे हैं कि ये बोल रहे हैं कि जो आप कमेटी बनाने के लिए बोल रहे हो उसमें यहाँ पर इन्होंने बोला कि जो डिफरेंट रिप्रेजेंटेटिव्स होने चाहिए, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है, एनिमल हस्बेंड्री यहाँ पर होना चाहिए यानी कि डेयरिंग यहाँ पर होना चाहिए, and health and family welfare as well as ICR and other expert. यानी कि इस जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं या फिर जो डिपार्टमेंट्स हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज हो गया, एनिमल हस्बेंड्री हो गया, यहाँ के जो मेन मेंबर्स हैं, ठीक है, जो अथॉरिटीज हैं, मेंबर्स हैं, वो यहाँ पर इस कमेटी में इन्वॉल्व होंगे और उसके बाद में इस पे यहाँ पर चर्चा होगी। The committee would be task, तो यहाँ पर कमेटी को एक टास्क दिया जाए, ये clarify the marketing and labelling of the A1 and A2 जैसे जो मिल्क हैं, और यहाँ पर proper recognition of the A1 and A2 proteins यहाँ पर हो सके। तो क्या बात आप समझे कि यहाँ पर बोला गया कि डायरेक्टली इसको बैन अगर हम करते हैं तो इसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा हमारी कंट्री पे। कितना इंपैक्ट पड़ेगा अभी हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि इसको लेकर के एक हाई लेवल की कमेटी बनाई जाए, उस कमेटी में डिफरेंट एग्रीकल्चर के specially ministry of fisheries and animal husbandry और डेयरिंग और हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर, यहाँ पे तो FSSAI के लोग भी आएँगे, अगर ministry of health and family welfare के लोग आएँगे तो यहाँ पर FSSAI के भी यहाँ पर एक्सपर्ट होंगे। तो वो लोग मिल करके यहाँ पर एक तरीके से एक्सपर्ट अपनी राय दें क्या ये करना सही होगा। तो फिलहाल के लिए तो यहाँ पर विड्रॉ कर लिया गया है इस ऑर्डर को, लेकिन फ्यूचर में दोबारा से क्या होगा, लेकिन आगे यहाँ पर A1 और A2 को लेकर के जो भी यहाँ पर क्लैरिफिकेशन है उसको लेकर के रेगुलेशन में जरूर मेंशन किया जाएगा कि आगे से किस बात का ध्यान रखना है। अब यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि A1 and A2 जैसे प्रोटीन का प्रॉपर रिकॉग्निशन हो सके। तो आपको पता है कि मिल्क में 80% केसीन प्रोटीन होता है, उस केसीन प्रोटीन में भी हम देखें तो उसको भी फर्दर अगर हम देखें तो यहाँ पर लगभग चार देखने को मिलेंगे। एक अल्फा एस वन होता है, एक अल्फा एस टू होता है एंड यहाँ पर एक होता है बीटा एंड के प्रोटीन। अब बीटा को भी फर्दर अगर आप डिवाइड करोगे तो यहाँ पर एक ए वन एंड एक ए टू, तो ये प्रोटीन की यहाँ पर बात हो रही है, दोनों में स्ट्रक्चरल डिफरेंस होता है, तो इसको लेकर के एक तरीके से क्लैरिफाई किया जाए और रेगुलेशन में इस बात को मेंशन किया जाए, तो यहाँ पर इस बात को बोला जा रहा है। अब देखो यहाँ पर ये जो बातें निकल करके आती हैं इसमें एक बड़ा रोल प्ले करता है आईसीआर। आईसीआर के एक्सपर्ट यहाँ पर निकल करके आते हैं, Indian Council of Agriculture Research. तो इसमें जब ये वेणुगोपाल जब लेटर लिखते हैं in his letter to the PM, तो यहाँ पर ये बोलते हैं, एक हाईलाइट करके ये सारे पॉइंट्स को मेंशन करते हैं, बोलते हैं कि कैटल जो जेनेटिक रिसोर्सेस हैं which includes the, इसमें 190 मिलियन कैटल्स जो हैं एक तरीके से क्या है यहाँ पर बाहर की हैं, ठीक है। अगर हम इसमें देखते हैं which includes the 190.9 million, यानी कि अगर हम इसको देखें तो लगभग नाइन्टी, 190.9 है, तो इसको अगर हम देखेंगे राउंड फिगर में मोटा मोटा अगर लेते हैं तो यहाँ पर ये लगभग 20 करोड़ के पास में ये नंबर यहाँ पर निकल करके आता है, ठीक है, 190.9 million. Then cattle and the जो 53 रजिस्टर्ड जो है वो नेटिव ब्रीड है यहाँ पर। तो यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि अगर हम आगे देखते हैं stated that the 26% of the जो कंट्री का कैटल जो पॉपुलेशन है, ठीक है, जो कैटल पॉपुलेशन है वो क्या है, क्रॉस ब्रीड है, ठीक है। तो यहाँ पर क्रॉस ब्रीड है and only 22 belong to the register indigenous, यानी कि जो इंडिजिनस देसी जिसको हम बोलते हैं वो यहाँ पर कितना है, वो यहाँ पर 22% है। उसके बाद में जो 52% है उसको लेकर के बोल रहे हैं वो नॉन डिस्क्रिप्ट कैटल है, ठीक है। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि अगर हम इन चीजों को बंद करते हैं तो पहली बात तो ये है कि हमारे यहाँ पर जो मिल्क का जितना कंजम्पशन है उसको एक तरीके से सारा ए टू क्वालिटी का दे पाना वो मुश्किल है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि अगर हम इसको बैन करेंगे तो हमारा कहीं ना कहीं इकोनॉमिकल बहुत ज़्यादा लॉस होगा। अगर हम प्रीवियस डेटा देखते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बोल रहे हैं कि इंडिया का जो मिल्क प्रोडक्शन है estimated have the increase by 4.2%, ये इंक्रीज हुआ है, ये हमारा लेटेस्ट रिकॉर्ड है। कब, 2022 और 23 का जो लेटेस्ट है वो ये कह रहे हैं कि 4.2% यहाँ पर इंक्रीज हुआ है। इसके साथ ही साथ अगर हम देखें तो country has been the largest milk producer है, इंडिया हमारा लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर है, कब से, 1998 से। तो इन सारी चीजों को अगर हम ध्यान में रखें तो आप समझो जो A1 and A2 को लेकर के जो क्लेम्स को बैन कर रहे हैं तो उसकी वजह से कितना ज्यादा इंपैक्ट आएगा, क्योंकि लोग फिर A1 milk को कंज्यूम नहीं करेंगे, उनको A2 milk चाहिए और इतनी ज्यादा सप्लाई नहीं है तो कहाँ से हो पाएंगी चीजें, तो डिमांड की पूर्ति नहीं हो पाएगी, क्योंकि बहुत टाइम से आप देखोगे 21 अगस्त से ये सारी चीजें चल रही है मार्केट में, लोगों ने देखना स्टार्ट कर दिया कि जो मिल्क हम कंज्यूम कर रहे हैं वो A1 है या फिर A2 है। अब यहाँ पर आपके सामने एक और क्वेश्चन आता है कि आखिर इतनी सारी चीजें थी तो FSSAI ने इसको बैन क्यों किया, FSSAI ने इसके बारे में सोचा क्यों नहीं? एक बार तो FSSAI को इसके बारे में सोचना चाहिए था कि अगर विड्रॉ करना ही था तो पहले क्यों किया। तो ऐसा नहीं होता है कि बहुत सारे एक्शन जो हम लेते हैं हम अपने अकॉर्डिंग तो लेते हैं, बट हमें नहीं पता होता है कि उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, ठीक है। जब हम उसको इम्प्लीमेंट करते हैं उसके बाद में जब हमारे पास में नंबर ऑफ कमेंट्स आते हैं तब हम उस पर दोबारा से विचार करते हैं और फिर हम दोबारा से उसमें चेंजेस लाने की कोशिश करते हैं। यही FSSAI के साथ में हुआ, क्योंकि FSSAI एक इतना बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, नेशनल लेवल पे एपेक्स बॉडी है, इंटरनेशनल लेवल पे भी फूड सेफ्टी को लेकर के FSSAI रिप्रेजेंट करता है इंडिया को। तो FSSAI ने जो डिसीजन लिया था वो बहुत सही था, लेकिन वहां पर अभी क्या है कि एकदम से हम ऐसी चीज़ों को नहीं कर सकते हैं, बट हम उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस जरूर करेंगे रेगुलेशन के माध्यम से। तो why FSSAI has order removal of the A one and A two claims from milk product. तो यहाँ पर हमें यह समझना है कि आखिर FSSAI ने इसके पीछे क्या तथ्य दिए थे जिनको लेकर के यहाँ पर इसने बैन किया था। तो आपको पता होगा कि मार्केट में स्पेशली जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर तो हम काउ मिल्क की बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो भी A1 and A2 को लेकर के जो भी मार्केट में चीजें चली हैं वो स्पेशली काउ मिल्क को लेकर के हैं, यहाँ पर बाकी बफेलो गोट को लेकर के नहीं है। आप जब मार्केट में जाते हो तो आपको दो तरीके के मिल्क यहाँ पर प्रोडक्ट्स पे आप देखोगे कि लेबलिंग पे आपको मेंशन मिलेंगे और बोला जाता है कि एक A1 है और एक A2 है। अगर हम A2 की बात करें तो इसको हम बोलते हैं कि ये जो मिल्क हमें मिलता है ये देसी काउ से मिलता है और ये काफी अच्छा होता है। एंड दूसरी तरफ है A1 milk, इसको हम ये कह सकते हैं कि वेस्टर्न ब्रीड से ये हमें मिलता है, जो वेस्टर्न ब्रीड है स्पेशली यूरोपियन कंट्रीज की जो ब्रीड है वहां से हमें यहाँ पर ये देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको ये समझना है कि ये, ये बोल रहे हैं कि जो A2 milk है वो कहीं ना कहीं हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है, बट जो A1 milk है वो हमारे लिए बैड है। तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपने देखी होंगी, बहुत सारे न्यूट्रिशनल जो एक्सपर्ट होते हैं, कभी-कभी डॉक्टर्स भी बताते हैं कि जो A2 milk होता है वो अच्छा होता है as compare to A1 milk, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर देखें तो दोनों में कैल्शियम और जो अदर मिनरल्स होते हैं कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, बट ये माना जाता है कि अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम के अकॉर्डिंग देखें और भी अगर हम देखें हेल्थ बेनिफिट्स के अकॉर्डिंग देखें तो A2 milk काफ़ी अच्छा होता है। अब जब अच्छा होता है और इसके साथ ही साथ इसकी सप्लाई भी कम है, अगर इसकी सप्लाई कम है तो डिमांड के हिसाब से इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू। आप देखोगे कि अगर आपको एक तरफ फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ में मिल रहा है, दूसरी तरफ हो सकता है कि आपको A2 milk एक लीटर नाइन्टी नाइन्टी फाइव रुपीज़ तक भी जा सकता है। तो ये चीज़ आपको समझनी है कि यहाँ पर, लेकिन अगर हम सबको A2 milk दें तो वो भी पॉसिबल नहीं है। तो इसके कोई बहुत ज़्यादा मतलब नुकसान ऐसा कुछ नहीं है, अगर नुकसान ऐसे होते तो FSSAI इसको लेकर के एडवाइजरी जरूर जारी करता। लेकिन यहाँ पर जो कंपनियां हैं, अब क्या होता है कि देखो कंपनी जो बिहेव करती है वो कंज्यूमर के अकॉर्डिंग बिहेव करती है। अगर कंज्यूमर डिमांड करता है नहीं मुझे A2 milk चाहिए, मुझे अच्छी क्वालिटी का चाहिए, तो कंपनी भी उसी के अकॉर्डिंग लेबलिंग पैकेजिंग करती है, क्योंकि उनका मेन पर्पस क्या है कि किसी भी आर्टिकल ऑफ फूड को कंज्यूमर को सेल करना, जैसा कंज्यूमर मांगेगा वो वैसा करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर ये मार्केट बिहेवियर को समझने की कोशिश करते हैं। तो इसी वजह से जो कंपनियां हैं।
स्पेशली फूड बिजनेस ऑपरेटर्स जो हैं वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा करते हैं, बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां करती हैं, नाम नहीं लेंगे, बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां यहाँ पर इस तरीके के क्लेम्स जो है वो करती हैं, ठीक है। तो इसको लेकर के FSSAI ने बोला कि भाई हमने ऐसा कुछ कैटेगराइजेशन नहीं किया है अपने रेगुलेशन में। तो FSSAI रिसेंटली उन्होंने इशू किया था एक significant directive to food business including the online platform. Online platform example आप ले सकते हो कंट्री डिलाइट का, to remove the claims related to the A one and A two types. तो A1 और A2 जैसे जो टाइप्स को लेकर के जो क्लेम हो रहे थे मिल्क की पैकेजिंग को लेकर के, वो यहाँ पर अभी क्या किया जाए उसको लेकर के बोला गया कि इसको आप रिमूव करो, ठीक है। अब यहाँ पर FSSAI ने देखा it has come to the notice, FSSAI ने एक तरीके से नोटिस किया कि मार्केट में बहुत ज्यादा एक कर रहा है, दो कर रहा है, जब बल्क में चीजें होने लगी A1 और A2 जैसे क्लेम, तो यहाँ पर FSSAI बोला कि भाई हमारे पास तो कुछ ऐसा नहीं है, लेकिन ये सारे के सारे FSSAI का लाइसेंस ले करके उसके बाद में A1 और A2 जैसे क्लेम कर रहे हैं, जबकि हमने अपने पैकेजिंग लेबलिंग रेगुलेशन में ऐसा कहीं पर भी नहीं मेंशन किया है, तो ये अपनी तरफ से ऐसा क्यों कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं स्पेशली घी, बटर और कर्ड को लेकर के और मिल्क को लेकर के। The difference अगर हम देखें, अब ये क्वेश्चन आता है कि डिफरेंस क्या है जो A1 और A2 को लेकर के, तो डिफरेंस यहाँ पर क्या है, स्ट्रक्चरल डिफरेंस है बीटा केसीन प्रोटीन में। जैसा कि मैंने आपको बताया, एक होता है हमारा अल्फा एस वन, एक होता है अल्फा एस टू, एक होता है बीटा एंड एक होता है के। देन बीटा को भी अगर हम देखें तो यहाँ पर A one and A two. अब यहाँ पर A1 और A2 में भी अगर डिफरेंस देखें तो यहाँ पर थोड़ा सा स्ट्रक्चरल डिफरेंस होता है, बहुत ज्यादा ऑल ओवर मिल्क में कोई डिफरेंस नहीं होता है A1 and A2 जिसको हम बता रहे हैं। तो FSSAI ने बोला FSSAI regulation do not officially recognise this distinction, मतलब इस तरीके का जो आप डिफरेंशिएशन कर रहे हो A1 और A2 को लेकर के, FSSAI ने इसको अभी तक किसी भी तरीके का रिकॉग्निशन नहीं दिया है। तो FSSAI ने जब नहीं दिया है तो उन्होंने ऑर्डर इशू कर दिया कि भाई इसको आप रिमूव करो, ऐसे नहीं चल पाएगा। The decision follows a thorough examination by the regulator, regulator यानी कि FSSAI, और उन्होंने बोला कि the use of A2 claims on the milk fat product is misleading, यानी कि इन्होंने बोला कि मिसलीडिंग, इन्होंने डायरेक्टली इल्जाम लगा दिया कि आप जो कर रहे हो जिस तरीके की मार्केटिंग और इन सब चीजों को, ये आप कहीं ना कहीं मिसलीड करो। मिसलीड करना यानी कि एडवर्टाइजमेंट के थ्रू या फिर हम अपनी लेबलिंग के थ्रू किसी भी तरीके से अपने प्रोडक्ट्स के बारे में एक गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हैं जो एक्चुअल में एग्जिस्ट नहीं करती है, मतलब एज पर इंडियन गवर्नमेंट जो लॉ है, लॉ के अकॉर्डिंग एग्जिस्ट नहीं करती है, बट आप अपनी तरफ से उसको बता रहे हो, तो यहाँ पर ये बोला गया। तो and not in conformance with the provision laid down the food safety standard act and regulation, यानी कि ना तो एक्ट में मेंशन था ना तो रेगुलेशन में मेंशन था। तो इसको लेकर के FSSAI ने बोला the concern FBO shall ensure the strict compliance उनको करने होंगे। और इसके साथ ही साथ आगे चीजें बढ़ती हैं, although the FBO are permitted to exhaust the available pre printed labels, यानी कि जो पहले आप प्रिंट करा चुके हो उन सारी चीजों को आप खत्म कर लो, आपको छह महीने तक का समय दिया जा रहा है, ठीक है।
अब अगर हम आगे देखते हैं कि अगर मिसलीडिंग को लेकर के अगर कोई केस आता है, यानी कि अगर कोई बोलता है कि आपने कॉन्ट्रावेंशन किया है आर्टिकल ऑफ फूड को लेकर के, किसी भी लॉ लॉ के जो भी सेक्शंस हैं उनको आपने यहाँ पर कॉन्ट्रावेंशन किया है, तो अगर कोई मिसलीड करता है तो food safety and standard act, food safety and standard act 2006 के चैप्टर नंबर 2006 का एक हमारा चैप्टर नंबर 9 है, चैप्टर नंबर 9 का सेक्शन नंबर 53 है जो कि बताता है कि पेनाल्टी फॉर मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट। तो यहाँ पर अगर आप ऐसा कुछ करते हो तो यहाँ पर एक तरीके से आप फाल्सली डिस्क्राइब कर रहे हो किसी भी फूड को, अगर आप पब्लिश कर रहे हो उसको उसको लेकर के, तो यहाँ पर अगर आप पब्लिकेशंस या फिर आप एडवर्टाइजमेंट जो कर रहे हो वो एक तरीके से गलत है, ऐसा गवर्नमेंट ने कुछ भी नहीं बनाया है। तो उस केस में क्या होगा कि आप अगर करते हो तो आप मिसलीडिंग करते हुए पाए जाओगे और उस केस में आपके ऊपर पेनाल्टी इंपोज हो सकता है कितना, 10 लाख रुपए तक। इसके अलावा जब आप देखोगे कि चीजें और भी चेक होंगी तो अगर और भी कंट्रावेंशंस पाए जाएंगे तो इसके अलावा और भी पेनाल्टी इंपोज करी जा सकती है। तो यहाँ पर आपने समझा कि FSSAI ने ये पहले बोला था कि अगर आप मिसलीड करते हो ये सारी चीजों को लेकर के आपको बंद करना होगा, छह महीने का आपको टाइम दिया जा रहा है। लास्ट में ये भी बोला था कि FSSAI ने सिक्स मंथ का जो टाइम है उसको हम एक्सटेंड नहीं करेंगे। लेकिन होता क्या है, रिसेंटली हमें एक न्यूज़ देखने को मिलती है और उसमें निकल करके आता है, एक ऑर्डर निकल करके आता है 26 अगस्त का कि जो FSSAI ने जो ऑर्डर इशू किया था उसको अभी ये क्या कर रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं। इसके कई सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन ये जो A1 and A2 को लेकर के जो यहाँ पर इश्यूज हुए हैं, ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल हो गया, विड्रॉ हो गया, सारी चीज़ें पहले के जैसी चलने लगेंगी, ऐसा नहीं है। A1 and A2 को लेकर के जो हमारा लेबलिंग एंड पैकेजिंग को लेकर के जो रेगुलेशन है, इसके अलावा और जो हम फूड प्रोडक्ट्स को लेकर के रेगुलेशन है, जहां पर भी मिल्क की बात करी गई है उन सभी जगह पर आपको इसको लेकर के अभी नए प्रोविजंस देखने को मिल सकते हैं। तो उसके लिए हमें वेट करना होगा, जैसे ही कुछ नया अपडेट आएगा वो हम आपके पास लेकर के आएंगे। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि अगर आप FSSAI जैसे एग्जाम्स में specially CFSO technical officer या फिर अदर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो फूड डिपार्टमेंट में, तो FSSAI का जो एक फाउंडेशन कोर्स है specially for the central food safety officer and technical officer, FSSAI foundation course 3.0 जो कि स्टार्ट होने वाला है सेकेंड सितंबर से, यानी कि सेकेंड सितंबर से यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है और इसके साथ में आप अपनी फुल प्रिपरेशन कर सकते हो। इसमें हम चाहे पार्ट ए हो, अगर आपने सिलेबस देखा होगा थोड़ा सा नॉन टेक्निकल पार्ट होता है, 80% हमारा टेक्निकल पार्ट होता है, सारा का सारा सिलेबस इसमें इंक्लूडेड होगा। सीबीटी वन स्टेज हो चाहे सीबीटी टू स्टेज हो। कोर्स के फीचर्स की बात करें, वैलिडिटी जो होगी वो आपकी 15 मंथ होगी from the purchase date. Second September से स्टार्ट हो रहा है। Recorded classes plus live classes दोनों मिलेंगी। अगर आप मिस कर जाते हो, बहुत सारे लोग बाद में रिकॉर्डेड प्रेफर करते हैं, तो वो भी आपको मिल जाएगी रिवीजन के लिए। स्टडी मटेरियल जो भी होगा आप प्रिंट करा सकते हो, previous year paper and test series, mock test, सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। सेम कोर्स को आप अपने लैपटॉप और मोबाइल फोन दोनों में एक्सेस कर सकते हो। कुछ और डाउट होते हैं तो आप इस पर्टिकुलर व्हाट्सएप नंबर पर हमें मैसेज करके डिटेल्स वगैरह ले सकते हो, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो। I hope आपको समझ में आया होगा जो A1 और A2 को लेकर के जो चीजें चल रही थी मार्केट में वो क्या था, FSSAI ने क्यों इसको बैन किया, फिर FSSAI ने क्यों इसको अपने ऑर्डर को विड्रॉ किया। तो कई सारे रीजंस थे यहाँ पर जिनको हम अभी हमने देखा। अब फ्यूचर में इसको लेकर के A1 और A2 को लेकर के कुछ ना कुछ आपको अपडेट जरूर देखने को मिलेगा। जैसे ही अपडेट आएगा तो आपके पास में वीडियो अवेलेबल हो जाएगा। तब तक के लिए thank you, have a nice day.